हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, उसमें मैंने सोया ग्रेन्यूल्स और सोयाबीन की बरी से बनाई है। इसमें मैंने आलू का यूज़ नहीं किया है। इसके लिए मैंने सोया चंक लिए हैं और सोया ग्रेन्यूल्स लिया है। ये देखिए बरी है, ये सोया ग्रेन्यूल्स है और ग्रीन मटर का यूज़ किया है। अभी मैंने बरी को गर्म पानी में पाँच दस मिनट के लिए भिगो के रख दिया है और मैंने ऑनियन और गार्लिक का चॉप करके रखा है और मिर्ची, हरी मिर्ची को चॉप किया है और टमाटर चॉप करके लिए हुए हैं। अब मैं पैन चढ़ाती हूँ और इसमें ऑयल डालेंगे और two to three spoon oil जाएगा। और अब मैं इसमें डालूँगी ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें मैं जीरा डालूँगी। अभी तेल गरम हो गया है और अब मैं इसमें एक चम्मच जीरा डालूँगी जो मैंने अभी निकाल के रखा हुआ था। जब जीरा ऐसे तड़क जाएगा उसके बाद हम इसमें जिंजर और गार्लिक का पेस्ट जो मैंने बना के भी रखा हुआ था वो ऐड करूँगी और हरी मिर्च भी साथ में हम डाल देंगे। तो अभी मैं इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल रही हूँ। ये मैंने आ, उसका फाइन पेस्ट नहीं बनाया है, ये सिर्फ चॉप किया है। अब ये थोड़ा सा जब जिंजर गार्लिक हो जाएगा फिर इसमें मैंने हरी मिर्ची डाल दी है और ये हम एक दो मिनट के लिए चलाएँगे। उसके बाद इसमें मैं जो अनियन हमने चॉप करके रखा हुआ था वो भी ऐड कर देंगे। ऑनियन को लाइट ब्राउन होने तक हम भूनेंगे धीमे धीमे फ्लेम पे और जब हमारा अनियन लाइट ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें जो चॉप करके टमाटोज़ रखे हुए थे वो ऐड कर देंगे। इसमें मैंने एक टमाटर लिया था जिसको मैंने चॉप कर लिया था। अब हम इसको तब तक कि चलाते रहेंगे जब तक कि ये सारे मसाले तेल नहीं छोड़ देते। फिर जब इसमें से तेल छूट जाएगा फिर बाकी का हम इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करेंगे। अभी देखिए हमारे मसालों ने तेल छोड़ दिया है। तो अब इसमें मैंने एक चम्मच हल्दी डाली है और ये है धनिया धनिया का पाउडर वो डाला है इसमें और ये लाल मिर्ची पाउडर। आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और पानी ऐड कर देंगे जितनी ग्रेवी आपको रखनी है। जब पानी में उबाल आ जाएगा तब हम इसमें जो बरी हमने भिगो के रखी थी उसको ऐड कर देंगे और उसके बाद जो हमारे सोया ग्रेन्यूल्स थे और ग्रीन मटर थी उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसके बाद हम इसको उबलने देंगे धीमे धीमे फ्लेम पे और इसको करीब 10 मिनट के लिए हम उबल 10 से 15 मिनट उबलने के बाद हमारी ग्रेवी की थिकनेस अच्छी हो जाती है। ग्रेवी कम चाहिए तो ज़्यादा देर के लिए भी आप कर सकते हैं तो कम ग्रेवी वाला बन जाएगा। लास्ट में मैंने हाफ टेबल स्पून गरम मसाला ऐड कर दिया। अभी हमारी ये सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है, जिसमें मैंने आलू का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। यह diabetes के लिए भी बहुत अच्छी है और जिनको आलू नहीं पसंद उनके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। अभी देखिए मैंने ऊपर से हरी धनिया की गार्निशिंग कर दी है। कितनी सुंदर और टेस्टी लग रही है। बस मेरा तो मन कर रहा है जल्दी से मैं इसको खा लूँ। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको आलू नहीं पसंद है तो ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगेगी आपको। और इसको आप किसी के रोटी, चावल किसी के भी साथ खाइए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.